Ranbir Kapoor की animal फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पे तगड़ा कलेक्शन कर रही है। मात्र दो दिन के अंदर Animal ने 236 करोड़ का कलेक्शन कर लिया है। Animal फ़िल्म अपने पहले दिन 116 करोड़ का बम्पर ओपनिंग लेके बॉलीवुड की पहले दिन दूसरी सबसे ज़्यादा कमाने वाली फ़िल्म बन गई है। Animal फ़िल्म ने दूसरे दिन 120 करोड़ का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया, जिस हिसाब से Animal फ़िल्म मात्र दो दिन के अंदर 236 करोड़ का कलेक्शन करके ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर लिस्ट की शामिल हो चुका है। Animal फ़िल्म Ranbir Kapoor की करियर की सबसे बड़ी फ़िल्म बन गई है। हो सकता है Animal फ़िल्म का जिस तरह से हाइप है, उस हिसाब से Animal फ़िल्म इंडियन सिनेमा की सबसे बड़ी कमाने वाली फ़िल्म बन सकती है। Animal फ़िल्म के अलावा अगर आपको वायलेंट फ़िल्म देखना पसंद है तो आइए बात करते हैं इंडियन सिनेमा के आने वाली पाँच बेस्ट वायलेंट फ़िल्म जो कि Animal से भी तगड़ी होने वाली है। पहली फ़िल्म आने वाली salaar. salaar एक एक्शन ड्रामा फ़िल्म होने वाली है। इस फ़िल्म में लीड रोल में इंडियन सिनेमा के सबसे बड़े पैन इंडिया सुपरस्टार prabhas नज़र आने वाले हैं। prabhas का दिन थोड़ा खराब चल रहा है, लेकिन salaar से ये ज़बरदस्त कमबैक करने वाले हैं। इस फ़िल्म को डायरेक्ट करने वाले प्रशांत नील, जिसने के जैसी इंडियन सिनेमा को फ़िल्म दे चुके हैं। के एक ऐसी फ़िल्म थी जिसे सौ करोड़ के बजट में प्रशांत नील ने बारह सौ करोड़ का कलेक्शन करवा दिया था। उस हिसाब से सोच लीजिए प्रशांत नील और prabhas यानी बाहुबली का कॉम्बिनेशन हमें salaar फ़िल्म में देखने को मिलेगा तो कितनी तगड़ी फ़िल्म होने वाली है salaar. salaar फ़िल्म में prabhas के साथ लीड एक्ट्रेस के तौर पर श्रुति हासन नज़र आएँगे। इस फ़िल्म में prabhas का दोस्त के रूप में वर्धमान राज पृथ्वीराज सुकुमारन नज़र आने वाले हैं। इस फ़िल्म में विलन के तौर पर गरुड़ा और क्या कहते हैं जगपति बाबू नज़र आने वाले हैं। salaar फ़िल्म बाईस दिसंबर को रिलीज़ होगी। दूसरी वायलेंट ड्रामा फ़िल्म होने वाली है devara. devara फ़िल्म का काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार किया जा रहा है, क्योंकि इसमें लीड रोल में साउथ के नहीं, pan India superstar junior NTR नज़र आने वाले हैं। और ट्रिपल आर के बाद जूनियर एनटीआर की अगली फ़िल्म का काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार किया जा रहा है और इसकी अगली फ़िल्म devara ही होने वाली है। devara एक वायलेंस एक्शन ड्रामा फ़िल्म होने वाली है। इसमें जूनियर एनटीआर के साथ Bollywood superstar Saif Ali Khan villain के तौर पर भैरवा का किरदार निभाने वाले हैं और इस फ़िल्म में जूनियर एनटीआर के साथ रोमांस करते नज़र आएगी Bollywood actress Janhvi Kapoor. Devara film एक इंडियन सिनेमा के लिए एक यूनिक फ़िल्म होने वाली है, क्योंकि इस फ़िल्म का अधिकतर सीन पानी के अंदर यानी महासागर में शूट किया जाएगा, जो कि इंडियन सिनेमा में आज तक ऐसा फ़िल्म नहीं बना है। और devara फ़िल्म को डायरेक्ट करने वाले कोटाला शिवा, जो कि इससे पहले जूनियर एनटीआर के साथ जनता का राज जैसी फ़िल्म में काम कर चुके हैं। तीसरी सबसे बड़ी वायलेंट ड्रामा फ़िल्म होने वाली है Pushpa part two. Pushpa part two का पुष्पा पार्ट वन के बाद काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार किया जा रहा है और पुष्पा पार्ट वन ने जिस तरह से हाइप क्रिएट करके रखा है, उस हिसाब से तो लग रहा है पुष्पा पार्ट टू पूरे इंडियन सिनेमा को फाड़ कर एक नया रिकॉर्ड बनाएगी। और पुष्पा पार्ट टू में लीड रोल में Allu Arjun पुष्पा का रोल निभाने वाले हैं और इस फ़िल्म में लीड एक्ट्रेस के तौर पे रश्मिका मंदाना श्रीवल्ली का किरदार निभाने वाली है। इस फ़िल्म में हमें एक और लीड एक्ट्रेस के तौर पे साई पल्लवी नज़र आने वाली है। पुष्पा पार्ट टू का बजट है पाँच सौ करोड़, जो कि इंडियन सिनेमा की हाईएस्ट ग्रोसिंग फ़िल्म होने वाली है। और इस फ़िल्म में विलन के तौर पे जगपति बाबू, विजय सेतुपति, प्रकाश राज, सुनील, फरहाद फाजिल और भी कई स्टार नज़र आने वाले हैं। पुष्पा पार्ट टू को डायरेक्ट करने वाले हैं सुकुमार, जो कि इससे पहले पुष्पा पार्ट वन को डायरेक्ट कर चुके हैं। पुष्पा पार्ट टू रिलीज़ होगी पंद्रह अगस्त 2024 को। उसी दिन बॉलीवुड की तरफ़ से सिंघम थ्री सिंघम थ्री में भी स्टार कास्ट तगड़ी होने वाली है। सिंघम थ्री में स्टार कास्ट में हमें अजय देवगन, अक्षय कुमार, टाइगर श्रॉफ और भी कई स्टार नज़र आने वाले हैं। मतलब पुष्पा पार्ट टू और सिंघम थ्री में भी तगड़ा कलेक्शन और ज़बरदस्त टक्कर देखने को मिलेगा। चौथी वायलेंट ड्रामा फ़िल्म होने वाली है kanguva. kanguva एक एक्शन एडवेंचर फ़िल्म होने वाली है।
इस फिल्म में लीड रोल में साउथ सुपरस्टार सूर्या नजर आने वाले हैं। सूर्या की करियर की पहली पैन इंडिया फिल्म होने वाली है कंगुआ। सूर्या जिस तरह के एक्टर हैं उसे पैन इंडिया लेवल के सुपरस्टार होना चाहिए, पर उसे उस तरह से फिल्म नहीं मिल पाया जिस तरह से उसे साउथ में या पूरे इंडिया में फेमस कर सके। पर कंगुआ एक ऐसी फिल्म है जो कि सूर्या नहीं, सूर्या एक पूरे इंडियन सिनेमा को फेमस कर देंगे, क्योंकि कंगुआ में जिस तरह से सूर्या का लुक है उस हिसाब से सूर्या लग रहा है कि हॉलीवुड स्टार है और हॉलीवुड की फिल्म बना रहे कोई। और कंगुआ फिल्म का बजट है तीन सौ करोड़, जो कि सूर्या की करियर की सबसे बड़ी फिल्म है। और इसमें लीड रोल में सूर्या के साथ बॉलीवुड एक्ट्रेस दिशा पाटनी नजर आने वाली है। इस फिल्म में विलन के तौर पे बॉलीवुड सुपरस्टार बॉबी देओल नजर आने वाले हैं, जो कि इधर हाल ही में Animal फिल्म में विलन का रोल प्ले किया था और जो कि सब फैंस और सभी पब्लिक ने बॉबी देओल का इस विलन का रोल को एंजॉय किया था। और इस रोल में तो बॉबी देओल ने एडजस्ट भी किया था और काफ़ी देखने में मज़ा भी आया था। और बॉबी देओल जैसे हीरो अगर सूर्या के सामने विलन का रोल प्ले करेंगे तो कितना खतरनाक और कितना खून खराबा देखने को मिलेगा। और इस फिल्म को डायरेक्ट करने वाले शिवा, जो कि इससे पहले सूर्या के साथ कई फिल्मों में काम कर चुके हैं। कंगुआ फिल्म सूर्या की करियर की one of the best movie होगी और ये इंडियन सिनेमा को अलग लेवल पे पहुंचाएगी और ये फिल्म हमें अलग एक्सपीरियंस भी कराएगी। पांचवी वायलेंट ड्रामा फिल्म होने वाली है war टू। war two दो हज़ार उन्नीस में आई वार का सिक्वल होने वाला है। इसमें लीड रोल में बॉलीवुड सुपरस्टार Hrithik Roshan नजर आने वाले हैं। इसमें लीड रोल में साउथ सुपरस्टार jr ntr भी नजर आएंगे। jr ntr war two में विलन का रोल प्ले करते हैं, हीरो का अभी तक फाइनल नहीं किया गया है। मेरे हिसाब से jr ntr war two में विलन का ही रोल प्ले कर सकते हैं, क्योंकि war टू स्पाई यूनिवर्स का पार्ट है और इसमें लीड रोल में यानी हीरो के रोल में पहले से सलमान खान, शाहरुख खान, Hrithik Roshan हैं ही, इतने हीरो हैं तो एक विलन तो तगड़ा होना चाहिए। और विलन के रोल में jr ntr सबसे ज़्यादा एडजस्ट करेंगे और सबसे ज़्यादा देखने में भी मजा आएगा। जब तक सामने वाला विलन तगड़ा नहीं होगा तो मूवी कैसे तगड़ा अच्छा लगेगा। और इस फिल्म को डायरेक्ट करने वाले अयान मुखर्जी, जो कि इससे पहले ब्रह्मास्त्र जैसी मूवी को डायरेक्ट कर चुके हैं। war टू का बजट होने वाला है पाँच सौ करोड़ के आसपास। ये फिल्म पच्चीस अगस्त दो हज़ार चौबीस में रिलीज होगी। war टू में लीड एक्ट्रेस के तौर पे बॉलीवुड एक्ट्रेस आलिया भट्ट और कियारा आडवाणी नजर आने वाली है और ये फिल्म स्पाई यूनिवर्स का पार्ट है। इन पांचों फिल्मों से भी ज़्यादा तगड़ा वायलेंट देखने को मिलेगा हमें Animal का सीक्वल Animal park पे। Animal park पे एक प्रॉपर वीडियो लाएंगे, तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको ये वीडियो कैसा लगा और कौन सी फिल्म का इंतजार कमेंट बताइए। Thanks for watching.